नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है YouTube channel learns magic में। हम इस वीडियो के माध्यम से Finger abacus सीख रहे थे। अब हमने अभी तक Finger abacus में एडिशन और सब्ट्रैक्शन सीख चुके हैं। आज हम multiplication स्टार्ट कर रहे हैं। आज हम multiplication में 10 तक का डिजिट को मल्टीप्लाई करना सीखेंगे। हम सभी को, छोटे बच्चे को 5 तक का टेबल इजी वे में याद रहता है, लेकिन जैसे ही उनके पास 6, 7, 8, 9 ये सब टेबल आता है तब वो याद तो कर लेते हैं और याद भी रहता है, लेकिन कभी कभी एंड मोमेंट में वो कंफ्यूज हो जाते हैं। अगर अचानक से उन्हें सम बना रहे हैं और उन्हें ज़रूरत पड़ गया 7 7 6 जा, 8 5 जा, 8 9 जा, तो वो थोड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं। तो उसके लिए जब हम Finger abacus सीख रहे हैं तो हमें Finger abacus में multiplication भी सीखना ज़रूरी है, ठीक है। और ये multiplication में कोई ट्रिक नहीं है, ये Finger abacus का एक कोर्स है। ये किसी ट्रिक से सिर्फ एक ही वीडियो देख कर सीख जाए ऐसा नहीं होता है, ये पूरा कोर्स है। इसलिए Finger abacus से रिलेटेड जितने भी वीडियो हैं सभी बच्चों के लिए यूज़फुल हैं, या part by part, one by one करके अगर वो उसे फॉलो करे तो ज़्यादा अच्छा है। तो चलिए आज हम multiplication करते हैं सिर्फ अपने फिंगर को touch करके, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जान लेते हैं Finger abacus में कि हमारे फिंगर की वैल्यू क्या है। जिस तरह से जब हम काउंटिंग कर रहे थे तब हमारी फिंगर की वैल्यू 1 1 1 था, है ना, राइट हैंड के। उसी तरह से multiplication में इसकी वैल्यू बदल जाती है। तो चलिए हम पहले देख लेते हैं कि multiplication में हमारी फिंगर की क्या वैल्यू है। ऐसे हमने इसे बोर्ड में भी लिख दिए हैं, ठीक है। दोनों हाथों की फिंगर की वैल्यू है 10, 9, 8, 7, 6। उसी तरह से राइट हैंड में भी 10, 9, 8, 7, 6। अब हम इसे सिर्फ टच करेंगे और हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ले लेते हैं 8 into 6, 8 multiply by 6। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, पहले देखेंगे कि हमारे फिंगर में 8 वाली वैल्यू की फिंगर कौन सी है। तो हमारी 8 कौन सी है, ये 10, 9, 8, 8 हो गया। 6, 6 कौन सी है, 6 कौन सी है हमारे इस फिंगर, इस हैंड में ये है ना, ये 6 है सबसे लास्ट वाली, ये हो गया 8, ये हो गया 6, तो इसे हम ऐसे टच कर देंगे, ठीक है। बाकी कोई भी उंगली टच नहीं है, सिर्फ 8 और 6 टच है। तो अब हम इसे काउंट कर लेते हैं। जो फिंगर टच में है उसके साथ जो नीचे वाली फिंगर है उसे हम काउंट करेंगे और उसके ऊपर में जितने भी फिंगर है उसे हम मल्टीप्लाई करेंगे। जैसे ऊपर में कितना है, इधर हो गया 2, इधर हो गया 4, तो 4 2 जा, बोलिए 4 2 जा 8। तो पहले हम 8 लिख देते हैं। तो ऊपर हम लिख दिए हैं 4 2 जा 8। अब नीचे कितना बचा हमारा, 1 2 3 4, है ना, 1 2 3 4, नीचे 4 है तो हम लिख देंगे 4। तो हमारा आंसर कितना आया, 48। 8 6 जा 48। अब नेक्स्ट देख लेते हैं 9 मल्टीप्लाई बाय 7। तो 9 हमारा 9 निकाल लेते हैं। 9 कौन सी फिंगर की वैल्यू है, ये 9 है, इंटू 7, 7 हमारा ये है, ठीक है। तो इन दोनों को 9 और 7 को टच कर दिए हैं तो हमारा आंसर कितना आया, ऊपर कितना बचा है 3, इधर 1, 3 1 जा 3, उसे लिख देते हैं। अब ऊपर का तो लिख दिए हैं, अब नीचे, नीचे हमारा कितने फिंगर है, 1 2 3 4 और 2 इधर 6, है ना। ठीक से देख लीजिए, 1 2 3 4, इधर 5 6, नीचे 6 है तो हम लिख देंगे 6। 9 7 जा 63। अब नेक्स्ट देख लेते हैं 9 इंटू 9। तो 9 कौन सी फिंगर की वैल्यू है, इसकी, और इस एंड में भी 9 9 9 9 टच हो गया है। अब ऊपर कितना फिंगर बचा हुआ है, इधर 1 है, इधर भी 1 है, राइट 1 लेफ्ट 1, 1 1 जा 1 और नीचे 8 फिंगर है, है ना। ये 2 है, 2 3 4 5 6 7 8 हो गया, नीचे 8 ऊपर 1, 81। अब नेक्स्ट देख लेते हैं 6 इंटू 7। तो सबसे पहले 6 ये है, 7 ये है, इसे टच कर लिए। अब हमारा ऊपर में कितना आया है, इधर 4 है, इधर 3 है, है ना। तो 4 3 जा 12, तो 12 का हम 2 लिखेंगे।
12 का 2 लिखे हैं, हमारे पास 1 कैरी में है, ठीक है, हमारे पास 1 कैरी में है। अब हमारे नीचे कितना बचा हुआ है, 3, 3 और एक 1 जो कैरी में था वो 1, कितना हो गया 4, तो हम 4 लिख देते हैं। नेक्स्ट हम देख लेते हैं 6 मल्टीप्लाई बाई 6, तो 6 सबसे लिटिल फिंगर, इसमें भी लिटिल फिंगर, 6 से इसको टच कर दिए हैं। बाकी हमारा कितना बचा ऊपर 4, इधर भी 4 इधर भी 4, तो 4 4 जा 16, 16 का 6 लिखेंगे, 16 का 6 लिख दिए हैं। अब हमारे इधर नीचे में कितना बचा है, 2, 2 है ये, और 1 जो कैरी में है, 2 और 1 3 हो गया, तो हम 3 भी लिख देते हैं। तो 6 6 जा 36, 8 मल्टीप्लाई बाई 8, तो 8 8 को कैसे करेंगे, अपने फिंगर में 8, ये फिंगर है, इसमें ये है, टच हो गया 8 8। अब ऊपर कितना बचा है 2 2, 2 2 जा 4, तो हम 4 लिख देते हैं। अब नीचे कितना बचा है 6, इधर भी 3 इधर भी 3, कितना हो गया 6, तो अब हम बगल में 6 लिख देते हैं। तो हमारा आंसर आ गया 64, 8 8 जा 64। तो देखिए कितना आसान से सिर्फ फिंगर को टच करके हमारा आंसर आ जाता है। इसलिए कि ये नियम सिर्फ 5 के प्लस एंड 10 तक ही इसे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। बाकी डबल डिजिट का जो multiplication होता है उसे हम नेक्स्ट वीडियो में लाएंगे। अगर हमारे चैनल में आप नए हैं तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।